इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा फ्रेंड्स कि कैसे आप Online form भर सकते हैं अपने computer या laptop से। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और Techmyway यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं आपको फॉर्म भरने के लिए बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप आपको शुरुआत कैसे करनी है, आपको फॉर्म की लिंक्स कहां से लेनी है, ढूंढनी है और उसके बाद आप कैसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने computer में आप ब्राउज़र खोल लेंगे, आप क्रोम ब्राउज़र खोल सकते हैं। उसके बाद इसके सर्च बार में लिखना है आपको यहाँ पे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। तो सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम लिख के या तो गूगल सर्च करिए या डायरेक्ट साइट को खोल लीजिए। मैं गूगल सर्च करता हूँ, लिख के सर्च करिएगा तो आपके सामने जो सबसे पहला लिंक आता है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, तो इसको ओपन कर लेते हैं। साइट ओपन हो जाने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा आता है। तो जब भी आपको फॉर्म भरनी होगी तो आपको एक सेक्शन मिलेगा इधर लेटेस्ट जॉब का। तो जब भी कोई नया फॉर्म आता है तो इसमें लिस्ट कर दी जाती है सभी ऑनलाइन फॉर्म्स और जो आप भर सकते हैं। तो जो भी एग्जाम की फॉर्म आपको भरनी है उसकी सारे लिंक्स यहाँ पे से आपको मिल जाएगी और आप वहाँ से फॉर्म भर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ S S C M T S दो हज़ार उन्नीस का Online form भर के, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इसकी लिंक है। तो जिस भी फॉर्म को आपको भरना है यहाँ पे खोज ले आप ये जो लेटेस्ट जॉब का सेक्शन है इसमें, और उसके बाद आप यहाँ से भर सकते हैं। तो S S C M T S यहाँ पे आप जैसे कि आप देख सकते हैं, तो इसको आज मैं भर के बताऊंगा कि कैसे भरा जाता है। इसमें हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ये एक नया पेज खुलता है, इसमें सारी डिटेल्स हमको आ जाती है कि ये कब से कब तक इसकी डेट है और इसकी फ़ीस कितनी है और कब तक आप ये चीज़ कर सकते हैं, इसकी वैकेंसी क्या है और बाकी सारी चीज़ें, एलिजिबिलिटी वगैरह। उसके बाद आप जब नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पे हमको सारे लिंक्स मिल जाते हैं। तो अगर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है तो ये पहला लिंक हुआ। अगर आपको रजिस्टर्ड पहले से एसएससी की वेबसाइट पर और आपको सिर्फ अप्लाई करना है तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर एप्लीकेशन का स्टेटस देखना है तो ये सारे लिंक्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं रजिस्ट्रेशन से। मान लेते हैं कि आपने कभी भी एसएससी का फॉर्म नहीं भरा है तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, या फिर आप किसी भी चीज़ का फॉर्म भरते हैं तो सबसे पहले आपको उस साइट में रजिस्ट्रेशन कराना होगा, जैसे कि बैंक की फॉर्म भरते हैं या फिर यूपीएससी की या फिर ऐसे ही कुछ एनटीपीसी की। तो इस तरह से आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कराना है। सबसे पहले हम क्लिक, क्लिक हेयर में क्लिक करते हैं रजिस्ट्रेशन के बगल वाले में। तो यहाँ से हमारे एस एस सी की जो है पेज खुल जाती है रजिस्ट्रेशन करने की। अब यहाँ पे देखिए हमको सारी डिटेल्स भरनी है, बेसिक डिटेल्स, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। तो यहाँ पे तीन स्टेप से होकर गुजरना पड़ता है। सबसे पहले हमको यहाँ पे भरना होता है अपना आधार कार्ड का नंबर। तो यहाँ मैं आपको भर के नहीं बताऊंगा, बस आपको ओवरव्यू दे दूंगा, क्योंकि आपको भरना आपको अपनी डिटेल्स है तो सबकी डिटेल्स अलग अलग होती है। मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे कैसे क्या भरना, क्या क्या स्टेप है। सबसे पहले आपको यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर देना है, अगर, अगर है यस कर देना है, यहाँ पे उसका नंबर दे देना है। उसके बाद यहाँ पे हम नेम दे देंगे, उस नेम को वेरीफाई करेंगे, यानी दोबारा लिखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अब जैसे कि सारी चीज़ें यहाँ पे जैसे भी आप कोई फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पे जैसे पूछ जाती है नेम हो गया, आपका father's name, mother's name, date of birth, tenth कौन से साल में पास किया था, उसका रोल नंबर क्या था और ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर। तो यहाँ पे दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है जब भी आप फॉर्म भरते हैं, आपको अपना ईमेल आईडी जो माँगता है, वो एक अच्छे से दे देना है जो आपके पास हो और आप यूज करते हैं, और एक फ़ोन नंबर जो आप यूज करते हैं जो आपके पास हो। ये दो चीज़ आपको देनी है, क्योंकि ये दो के दो देने के बाद ही आप रजिस्ट्रेशन कर पाइएगा, क्योंकि उसमें एक कोड आता है। तो ये सारी जब डिटेल्स आप भर लीजिएगा तो नीचे में आपको सेव में क्लिक कर देना है। सेव में क्लिक कर दीजिएगा तो ऊपर में आप फिर एडिशनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स वाला सेक्शन ओपन होगा, क्योंकि अभी वन में ओपन है। उसके बाद आपको अपना एड्रेस डालना होगा। जब एड्रेस डाल के फिर नीचे आइएगा, फिर से आप सेव में क्लिक कर दीजिएगा तो फिर आपको जो है तीसरे वाले सेक्शन में जाना होगा, जो कि है फ़ोटो एंड सिग्नेचर का। तो आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर देना है अपनी अपनी फ़ोटो एंड सिग्नेचर। अब बात आते हैं कि फ़ोटो सिग्नेचर जब हम अपलोड करते हैं तो वहाँ पे साइज़ की प्रॉब्लम आती है। एक स्पेसिफिक साइज़ में हमको अपलोड करना होता है, जैसे 20 के बीच से 50 के बीच के बीच लगभग फ़ोटोज़ होती है और 10 से 20 के जी के बीच सिग्नेचर का जो है साइज़ होना चाहिए। तो वो हम कैसे करेंगे उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ एक वेबसाइट। आपको सबसे पहले तो अपने फ़ोटो सिग्नेचर को computer में इंपोर्ट कर लेना है। अगर उसका साइज़ जितना बताया गया उतना नहीं है तो उसको आप कम कर सकते हैं। कम करने के लिए एक नया टैब खोलिएगा और इसके सर्च बार में आपको लिखना है फ़ोटो रिसाइजर। फ़ोटो रिसाइजर लिख के सर्च करिएगा। उसके बाद इसको सबसे पहला लिंक आता है यहाँ पे, इसको हम ओपन कर लेंगे। तो इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद सबसे पहले सेलेक्ट इमेज में क्लिक करिएगा यहाँ पे और यहाँ से अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लीजिए जिसको आपको रिसाइज करना है। फॉर एग्जांपल ये फ़ोटो, इसको मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ से दो तरीकों से आप रिसाइज कर सकते हैं इसको, परसेंटेज से, डायमेंशन से। मैं डायमेंशन से करके देखता हूँ। तो यहाँ पे इसके पिक्सल्स को जो है कम कर दे सकते हैं या फिर परसेंटेज से भी करिएगा। फॉर एग्जांपल 50 के बी की फ़ोटो है, उसको आप आधा पर फिफ्टी परसेंट कर दीजिएगा तो वो 25 के बी की हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे रिसाइज में क्लिक कर दीजिए। रिसाइज में क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन आता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो डाउनलोड में क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। तो ये जो फ़ोटो है हमारा डाउनलोड हो चुका है। इसका साइज मैं आप इसको सेव कर लेते हैं। तो ये हमने सेव कर लिया। ये इमेज 50 हमारा नया इमेज है। तो दोनों का साइज़ में कंपैरिजन करके आपको बताता हूँ। ये जो इमेज था ये एक सौ अट्ठाईस के बी का था, जो ओरिजिनल इमेज था ये वाला, और ये जो इमेज है छोटा सा, ये नया इमेज है जो हमने रिसाइज किया था। तो इसकी साइज़ हम देख लेते हैं। इसकी साइज़ है सिक्सटी फोर के बी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक सौ अट्ठाईस के बी का था, इसका आधा सिक्सटी फोर के बी हो गया। उसी तरह आपकी जो भी फोटोज़ रहेगी उसके साइज़ को आप कम कर सकते हैं और साइज़ को जब आप कम कर लीजिएगा, रिसाइज कर लीजिएगा, उसके बाद आप अपलोड करके रजिस्ट्रेशन में कंप्लीट हो जाएगा आपका। जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको फिर से आना है इसी पेज पे जो S S C M T S का है। यहाँ पे जो हम आए थे, यहाँ पे क्लिक करके जो हमने नया पेज खोला था सरकारी रिजल्ट का, और अब की बार हमको नीचे आना है और नीचे में क्योंकि हमने रजिस्ट्रेशन करा लिया है तो उसके बाद हमको लॉगिन करना है। यहाँ पे एक लिंक दिखा है login for already registered, click here. तो क्लिक here में हम क्लिक करेंगे।
उसके बाद सबसे पहले हमको लॉगिन करना है। तो जब भी आप अपनी आईडी बनाएंगे तो आपके फ़ोन नंबर में एक यूज़र नेम मिला होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपने सेट किया होगा जो आपके ईमेल आईडी में होगा। तो यहाँ पे वो दोनों दोनों भर देना है। उसके बाद ये जो कैप्चा आपको दिख रहा है इसको इस बॉक्स में डाल देना है। इस बॉक्स में आप जब डाल दीजिएगा तो उसके बाद आपको क्लिक कर देना है लॉगिन। लॉगिन में क्लिक कर देने के बाद आप लॉगिन हो जाइएगा। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ पहले, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या करना है। जब आप लॉगिन कर लीजिएगा तो आपके सामने ऐसा आएगा पेज। तो यहाँ से हमको एमटीएस के लिए अप्लाई करना था। तो एमटीएस के अप्लाई करने के लिए यहाँ पे एक छोटा सा लिंक आपको दिख रहा होगा अप्लाई का, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो हम क्लिक करेंगे अप्लाई में। अप्लाई में क्लिक करने के साथ ही आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे पहले से आ जाएगी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के दौरान हमने यहाँ पे भरी थी। तो मैंने यहाँ पे डिटेल्स छुपा के रखे, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी सारी डिटेल्स आ गई है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे से आपको सिर्फ दो तीन चीज़ें सेलेक्ट करनी है, जैसे कि प्रेफरेंस ऑफ सेंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको सेंटर सेलेक्ट कर लेने हैं, कौन सी प्रेफरेंस में रहेगी। तो आपको जो सेंटर सेलेक्ट करना है यहाँ से सेलेक्ट कर ले। उसके बाद अगर आपके एक्स सर्विसमैन थे तो आप क्लिक करेंगे यस, अगर नहीं है तो नो में क्लिक कर देंगे। उसके बाद पहले आप सिविल पोस्ट में थे तो आप यस करेंगे, वरना नो। और उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है प्रेफरेंस ऑफ स्टेट, यानी कि आप कौन से स्टेट में आपका पहला प्रेफरेंस रहेगा। तो आप प्रेफरेंस देखने के लिए आपको क्या करना है कि आपको देख पहले आ जाना है सरकारी रिजल्ट की जो साइट है वहाँ पे जो हमने पेज खोला था। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर स्टेट में जो है प्रेफरेंस नंबर है उसका कोड है यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो आप जिस स्टेट में पहले जाना चाहते हैं उस स्टेट को पहले लिखेंगे और उस तरीके से यहाँ पे आपको प्रेफरेंस सेट कर लेना है। उसके बाद आपको भर लेना है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी कि आप कहाँ तक पढ़े हैं। तो यहाँ से आप भर ले कहाँ तक आपने पढ़ाई की हुई है हाईएस्ट। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे में आपका फ़ोटो और सिग्नेचर रहेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं फ़ोटो और सिग्नेचर रहेगा, वेरीफाई कर ले कि आप ही का है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है I agree में, तो इसमें टिक कर दीजिएगा। टिक कर देने के बाद हम फिर से नीचे में आएंगे और नीचे में ये जो कैप्चा आपको दिख रहा है इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स के अंदर भर देना है। इसमें भर दीजिएगा। उसके बाद आपको प्रीव्यू में देख लेना है कि आपने कहाँ कहाँ तक चीज़ें भर ली है। प्रीव्यू में क्लिक करके जब आप सेव कर दीजिएगा तो आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो ये होता है पूरा प्रोसेस Online form भरने का अपने computer से। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा और आप समझ गए होंगे कि Online form कैसे भरा जाता है। अगर ये वीडियो आपके काम की रहे तो इसे लाइक कर दीजिए, share कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐसी वीडियो में लाते रहता हूँ, तो मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो में लाऊंगा तो आपको पता चल जाएगा। फिलहाल कहते हैं फ्रेंड्स, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।